Hey guys, welcome back to my channel. आज हम सीखेंगे कैसे हम अपने ubuntu 24 सिस्टम में Google Chrome browser install कर सकते हैं। तो बिना किसी देरी के चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम Google Chrome का डॉट डेब पैकेज डाउनलोड करेंगे। इसके लिए आप अपना terminal में भी जा सकते हैं या आपको कोई भी ब्राउज़र है ब्राउज़र ओपन कर सकते हैं और ब्राउज़र ओपन करके यहाँ पे आप लोग लिख सकते हैं chrome download. और जैसे आप chrome download सर्च करते हैं तो पहला जो लिंक आता है पहले लिंक पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे download chrome. तो यहाँ अगर आप लोग देखें तो sixty four bit dot deb या sixty four bit dot R P M आएगा। तो यहाँ पे जैसे मैं ubuntu यूज़ कर रहा हूँ तो इसके लिए डॉट डेब जो पैकेज है इसे इंस्टॉल करेंगे। तो यहाँ एक्सेप्ट एंड इंस्टॉल पे क्लिक करते हैं और जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो यहाँ रिडायरेक्ट होगा। रिडायरेक्ट होकर यहाँ पे अगर आप लोग देखें तो इंस्टॉलेशन आपका स्टार्ट हो जाएगा। अब हम चलते हैं नेक्स्ट स्टेप पर। अब डाउनलोड होने के बाद हमें इस पैकेज को इंस्टॉल करना है। तो इंस्टॉल करने के लिए जैसे कि आप लोग पता है डाउनलोड अगर हम लोग करते हैं तो ये डाउनलोड डायरेक्टरी में आता है। तो अगर आप लोग देखें तो यहाँ मैं दो बार डाउनलोड किया था, तो यहाँ पे दोनों फाइल ऑलरेडी प्रेजेंट है। तो हम लोग यूज़ करने वाले हैं सिंपल डॉट डेब फाइल वाला। ये जो वन है ये बाद में डाउनलोड किया था तो इसे हम लोग इंस्टॉल करने वाले नहीं है, हम लोग इंस्टॉल करेंगे इसे। तो इंस्टॉल करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, sudo D P K G hyphen I Google Chrome और टैब प्रेस कर देंगे, उसके बाद से डॉट डेब, ठीक है। अब हम लोग सिंपली एंटर हिट करेंगे तो यहाँ पे ये हमसे पासवर्ड मांगते हैं। चलिए हम लोग पासवर्ड दे देते हैं यहाँ पे। और यहाँ अगर आप लोग देखें तो ये इंस्टॉलेशन स्टार्ट हो गया। तो मतलब क्या हो रहा है, ये कमांड रन करते हैं Google Chrome install होने लगेगा। और अगर इंस्टॉलेशन के दौरान कोई डिपेंडेंसी एरर आती है तो आप उसको फिक्स करने के लिए ये कमांड रन कर सकते हैं, जैसे कि sudo apt get install hyphen f आप यूज़ कर सकते हैं। और अगर आप sudo apt hyphen get install hyphen f अगर यूज़ करते हैं तो ये कमांड रन करने के बाद सारे डिपेंडेंसीज रिजॉल्व हो जाएगी और Google Chrome सक्सेसफुली इंस्टॉल हो जाएगा। अब यहाँ अगर आप लोग देखें तो ये सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुका है। तो अगर हम लोग ओपन करना चाहते हैं तो ओपन करने के लिए हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं गूगल हाइफन क्रोम और एंटर हिट करते हैं। अब यहाँ दोबारा से ओके, और अगर आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि कितना ईजी था। अब आप अपने ubuntu 24 सिस्टम में Google Chrome browser एंजॉय कर सकते हैं। सो, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए Happy browsing.